नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत कैबिनेट की बैठक में तिरसठ प्रस्तावों पर लगी मुहर। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार के कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई है। इस बैठक में कुल तिरसठ प्रस्तावों पर मुहर लगी है, जिनमें रांची में अनुसूचित जनजातियों के लिए 520 और अनुसूचित जाति के लिए 528 बेड का छात्रावास बनेगा। बता दें, छात्रावासों के पोषण योजना 2024 में आंशिक संशोधन, जिसमें गैर सरकारी संस्थान सहित विभिन्न एजेंसियां या कंपनियां भी शामिल हो सकते हैं। वहीं सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना में अब निजी विद्यालय के आर्थिक रूप से कमजोर छात्राओं को भी जोड़ा जाएगा। वहीं सरकारी स्कूल के 9 से 12 वर्ग के छात्रों को निःशुल्क पोशाक के लिए राशि 600 से बढ़ाकर 1200 दिए जाएंगे। राजकीय आंगनबाड़ी के दो शौचालय और पेयजल की व्यवस्था होगी। वहीं शौचालय बनाने के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ और पेयजल व्यवस्था के लिए दो लाख सात सौ इकतालीस रुपये का प्रावधान किया गया है। वहीं मुख्यमंत्री मैया योजना में 18 वर्ष की लड़कियों को भी शामिल किया गया है। इससे 8 लाख अतिरिक्त बालिकाओं को लाभ मिलेगा। वहीं सहायक पुलिसकर्मियों का दुर्घटना जीवन बीमा कराया जाएगा। सहायक पुलिसकर्मियों को मानदेय दस हजार से तेरह हजार किया गया है। वर्दी भत्ता के रूप में भी चार हजार रुपये सालाना मिलेगा। उत्पाद सिपाही भर्ती दौड़ में शामिल एक और अभ्यर्थी की मौत। साहेबगंज में उत्पाद विभाग में सिपाही की बहाली में दौड़ने वाले टांगर निवासी बत्तीस वर्षीय आरती केरकेट्टा की शुक्रवार को रांची स्थित मेदांता अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई है। घटना शुक्रवार को दिन के तीन बजे की है। मृतका के परिजनों ने बताया है कि आरती उत्पाद विभाग में सिपाही बहाली के लिए दौड़ में शामिल होने साहेबगंज गई थी। इकतीस अगस्त को साहेबगंज के जैप नाइन मैदान में उसने अपनी दौड़ समय सीमा के अंदर पूरी कर ली थी। मैदान में दौड़ पूरी करने के थोड़ी देर बाद अचानक उसकी तबीयत बिगड़ी। उसके बाद उसे तत्काल इलाज के लिए साहेबगंज के सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया था। सदर अस्पताल से परिजन 2 सितंबर को उसे लेकर बीजूपाड़ा आ गए थे। तीन सितंबर को हालात बिगड़ने पर उसे मांडर स्थित एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां से उसे 4 सितंबर को रांची स्थित मेदांता अस्पताल ले जाया गया था। Jharkhand प्रदेश मुखिया का आंदोलन खत्म, काम पर लौटेंगे। Jharkhand प्रदेश मुखिया संघ के प्रतिनिधिमंडल और ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी के बीच हुई वार्ता के बाद मुखिया संघ ने अपना आंदोलन वापस ले लिया है। वार्ता में मानदेय बढ़ाने पर ठोस निर्णय नहीं हो सका, लेकिन कई मामलों पर सहमति बनी है। अब मनरेगा के कार्य प्रखंड स्तर की बजाय पंचायत स्तर से ही होंगे। Jharkhand मुखिया संघ के प्रदेश अध्यक्ष सोमा उरांव ने बताया है कि मुखिया संघ का पांच सूत्री मांगों पर वार्ता की गई। राज्य वित्त आयोग की राशि के लिए आयोग से अनुशंसा करके विधानसभा मंडल में भेजना पड़ेगा। इसके बाद ही राशि का आवंटन किया जा सकता है। इस पर मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा है कि वह आयोग से अनुशंसा करके विधानसभा तक राशि के लिए फाइल पहुंचा देंगे।
राजधानी में 520 बेड का बनेगा एसटी छात्रावास। हेमंत सोरेन सरकार राजधानी रांची में 48.72 करोड़ रुपए की लागत से अनुसूचित जनजाति छात्र छात्राओं के लिए छात्रावास का निर्माण कराएगी। एसटी छात्रों के लिए भी 520 बेड का जी प्लस छः छात्रावास करमटोली में बनेंगे। इस पर कुल छब्बीस पॉइंट दो चार करोड़ रुपए राशि खर्च की जाएगी। वहीं एसटी छात्राओं के लिए जी प्लस सात का छात्रावास साइंस कॉलेज में बनेगा। इस पर कुल बाईस पॉइंट पाँच आठ करोड़ रुपए खर्च की जाएगी। मेदिनीनगर में भी कल्याण विभाग द्वारा अनुसूचित जनजाति छात्र छात्राओं के लिए क्रमशः 520 और 528 बेड का छात्रावास बनाया जाएगा। कल्याण विभाग के इस दोनों प्रस्ताव पर शुक्रवार को हुई मंत्री परिषद की बैठक में स्वीकृति मिली है। बैठक में कुल तिरसठ प्रस्तावों पर सहमति बनी है। उत्पाद सिपाही दौड़ में मृतक के परिवार को मंत्री देंगे एक लाख रुपए। उत्पाद सिपाही दौड़ में बारह अभ्यर्थियों की असामयिक मौत हुई है। मृतक अभ्यर्थियों के परिवार को हेमंत सोरेन कैबिनेट ने सभी बारह मंत्री अपने वेतन से एक एक लाख रुपए की आर्थिक मदद करेंगे। इसके अलावा हेमंत मुख्यमंत्री राहत कोष से भी अभ्यर्थियों के परिवार को राहत देंगे। इसके अलावा राज्य सरकार इन अभ्यर्थियों के परिवार को अन्य सहायता भी देगी। प्रोजेक्ट भवन में शुक्रवार को हुई मंत्री परिषद की बैठक के बाद स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने इसकी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि सरकार को मारे गए अभ्यर्थियों के प्रति गहरी संवेदना है। बन्ना ने कहा, टीका लगाने वाले लोगों को भी सतर्क रहने की जरूरत है। Jharkhand की दो सीटों पर आजसू ने किया दावा। आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने कहा है कि भाजपा के साथ गठबंधन कर आजसू का टुंडी विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ना तय है, इसलिए टुंडी विधानसभा क्षेत्र के एक एक कार्यकर्ता पूरी तरह से चुनावी तैयारी में जुट जाए। उन्नीस सितंबर को तोपचांची के बांस पहाड़ में टुंडी विधानसभा चूल्हा प्रमुख सम्मेलन को सफल बनाए। सुदेश महतो ने बताया है कि गुरुवार को यहाँ द रीत रिजार्ट में टुंडी विधानसभा क्षेत्र के प्रमुख आजसू नेताओं एवं कार्यकर्ताओं से विशेष संवाद में कही। इसके पूर्व ईस्ट बसुरिया के निछानी में आयोजित मिलन समारोह में उन्होंने जीप सदस्य इसराफिल उर्फ लाला को आजसू में शामिल कराया है। बता दें, विशेष बैठक में सुदेश महतो ने कहा है कि सिंदरी विधानसभा क्षेत्र पर भी आजसू का दावा बनता है। पिछले विधानसभा चुनाव में हम वहां सत्रह हजार वोट लाए थे। गढ़वा में जमीन पर सो रहे चार बच्चों को सांप ने काटा। Jharkhand के गढ़वा जिले में उस वक्त हड़कंप मच गया जब सांप के डसने से एक ही परिवार के तीन बच्चों की मौत हो गई, जबकि एक की हालत गंभीर है। घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुँची पुलिस ने मृतकों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। मामला गढ़वा जिले के चिनिया इलाके के चपकली गांव का है। बताया जा रहा है कि रात में परिवार के चार बच्चे जमीन पर सोए हुए थे। इसी दौरान सभी बच्चों को सांप ने डस लिया, जिसके बाद परिवार वाले चारों बच्चों को लेकर अस्पताल न जाकर झाड़ फूंक करवाने के लिए तांत्रिक के पास चले गए। समय से इलाज न मिलने पर तीन बच्चों की मौत हो गई, जबकि एक बच्चे की गंभीर हालात को देखते हुए उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
Jharkhand में चार दिन तक होगी भारी बारिश। Jharkhand के लोगों सावधान हो जाएं, आने वाले चार दिनों तक Jharkhand के अलग अलग हिस्सों में भारी बारिश होगी, ऐसा मौसम विभाग ने कहा है। बता दें, शुक्रवार को मौसम विभाग ने स्पेशल बुलेटिन जारी किया है, जिसमें कहा है कि सात, आठ, नौ और दस सितंबर को Jharkhand में भारी बारिश होने की संभावना है। भारत मौसम विज्ञान केंद्र के रांची स्थित मौसम केंद्र ने प्रभाव आधारित पूर्वानुमान के पहले स्पेशल बुलेटिन में कहा है कि Jharkhand में सात से दस सितंबर 2024 तक भारी वर्षा होगी। सात सितंबर को राज्य के पश्चिमी एवं दक्षिणी भागों में कहीं-कहीं पर भारी वर्षा होने की संभावना है। कोडरमा में नकली अंग्रेजी शराब की मिनी फैक्ट्री का खुलासा। Jharkhand की कोडरमा पुलिस ने नकली अंग्रेजी शराब बनाने की मिनी फैक्ट्री का खुलासा किया है। शराब तस्कर को गिरफ्तार करने के साथ ही भारी मात्रा में नकली शराब, रैपर समेत अन्य सामान भी बरामद किए गए। पुलिस को छापेमारी में सफलता मिली है। तस्कर ट्रेन से बिहार में शराब की तस्करी करता था। पुलिस अधीक्षक अनुदीप सिंह को मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने जयनगर थाना क्षेत्र की योगिया टिल्हा पंचायत के प्रतापपुर गांव में नकली अंग्रेजी शराब बनाने की मिनी फैक्ट्री का उद्भेदन किया है। गुमला से ब्लैक कोबरा संगठन के तीन अपराधी गिरफ्तार। गुमला जिले के बसिया प्रखंड के पोकटा नदी में बन रहे हाई लेवल पुल निर्माण स्थल के समीप बने कैंप पर हमला कर विनोद जैन कंस्ट्रक्शन कंपनी छत्तीसगढ़ के संवेदक धर्मेंद्र जैन से 40 लाख रुपए की लेवी मांगने वाले तीन अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर शुक्रवार को जेल भेज दिया है। जानकारी के मुताबिक तीनों अपराधी ब्लैक कोबरा संगठन के नाम पर लेवी मांग की थी। एसपी शंभू कुमार सिंह ने प्रेस वार्ता कर बताया है कि विनोद जैन कंस्ट्रक्शन कंपनी के संवेदक धर्मेंद्र जैन द्वारा बसिया से सिसई प्रखंड तक सड़क एवं पुल निर्माण का कार्य कराया जा रहा है। संवेदक से 9 अगस्त 2024 को मोबाइल नंबर से अज्ञात अपराधीकर्ताओं द्वारा फोन कर 40 लाख रुपए की लेवी मांग किया गया था। 10 सितंबर को सीएम हेमंत का चांडिल दौरा। सरायकेला खरसावां जिला के चांडिल प्रखंड अंतर्गत काजू मैदान डोबो में 10 सितंबर को होने वाली आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren शामिल होंगे। काजू मैदान में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम अंतर्गत चयनित लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों तथा स्वीकृति पत्र भी वितरण करेंगे। बता दें, सीएम हेमंत के कार्यक्रम को लेकर शुक्रवार को कोल्हान के प्रमंडलीय आयुक्त हरि कुमार केसरी, कोल्हान डीआईजी मनोज रतन चौथे, सरायकेला खरसावां के उपायुक्त रविशंकर शुक्ला, पश्चिमी सिंहभूम उपायुक्त कुलदीप चौधरी, उप विकास आयुक्त पूर्वी सिंहभूम के मनीष कुमार ने तैयारियों की निरीक्षण और जायजा लिया है। लातेहार में पानी भरे गड्ढे में डूबने से तीन बच्चों की मौत। Jharkhand के लातेहार जिले के बालूमाथ थाना से महज तीन किलोमीटर दूर टोरी शिवपुर रेल लाइन निर्माण कार्य के दौरान संवेदक द्वारा खोदे गए गड्ढे में डूबने से तीन बच्चों की मौत हो गई है। सभी बच्चे एक ही गांव के थे।
इस हादसे से गांव में मातम पसर गया है। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। बता दें, लातेहार में शुक्रवार को बड़ा हादसा हुआ। टोरी शिवपुर रेल लाइन निर्माण कार्य को लेकर खोदे गए गड्ढे में तीन बच्चे डूब गए। इससे उनकी मौत हो गई है। खोदे गए गड्ढे के लिए स्थानीय लोगों द्वारा ठेकेदार को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। ठेकेदार के प्रति उनमें आक्रोश है। मृतकों में छह वर्षीय सूरज कुमार शामिल है। राज्यपाल ने रांची में सशक्त सेना समृद्ध भारत का किया उद्घाटन। Jharkhand के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने शुक्रवार को मोराबादी मैदान में आयोजित सशक्त सेना समृद्ध भारत प्रदर्शनी का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा है कि भारतीय सेना का शौर्य, पराक्रम और अनुशासन अद्वितीय है। उन्होंने पूर्वी कमान को इसके आयोजन के लिए बधाई देते हुए कहा है कि यह प्रदर्शनी न केवल हमारी सेना के अद्वितीय कौशल का प्रदर्शन है, बल्कि युवाओं के लिए अनुशासन और प्रेरणा का भी महत्वपूर्ण स्रोत है। राज्यपाल ने कहा है कि इस प्रदर्शनी में भारतीय सेना के तीनों अंग थल सेना, वायु सेना और नौसेना की सहभागिता सराहनीय है। प्रदर्शनी के माध्यम से लोगों को नवीनतम सैन्य उपकरण, हथियार और भारतीय सेना की बढ़ती ताकत को करीब से जानने का अवसर मिलेगा। एसएससी जीडी में उनचालीस हज़ार आठ सौ इकतालीस पदों पर बहाली। कर्मचारी चयन आयोग ने 5 सितंबर 2024 से एसएससी जीडी कांस्टेबल परीक्षा 2025 के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। ऐसे में जो लोग केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल और एसएसएफ में कांस्टेबल, असम राइफल में राइफलमैन के पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं, वे रजिस्ट्रेशन दर्ज करा सकते हैं। बता दें, एसएससी जीडी कांस्टेबल की भर्ती के लिए पंजीकरण की प्रक्रिया 14 अक्टूबर को समाप्त होगी और साथ ही ऑनलाइन शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि भी 15 अक्टूबर है। हालांकि इसके बाद सुधार विंडो 5 नवंबर को खुलेगी और 7 नवंबर को बंद हो जाएगी। बता दें कि यह परीक्षा कंप्यूटर आधारित होगी और यह अनुमान लगाया जा रहा है कि यह परीक्षा साल 2025 के जनवरी में होगी। उत्पाद सिपाही का नया प्रवेश पत्र अपलोड। Jharkhand उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा के तहत शेष अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता जांच परीक्षा 10 से 21 सितंबर तक छह जगहों पर आयोजित होगी। पुलिस मुख्यालय से अनुशंसा मिलने के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने छह बोर्ड में होने वाली शारीरिक जांच के लिए क्रमवार तिथियां प्रकाशित कर दी है। इसके तहत कुल निन्यानवे हज़ार आठ सौ बत्तीस अभ्यर्थियों की शारीरिक जाँच होगी। शारीरिक जांच में सम्मिलित होने के लिए आयोग नए सिरे से प्रवेश पत्र जारी करेगा। इसके लिए 8 सितंबर को लिंक प्रकाशित किया जाएगा। बता दें, शारीरिक दक्षता जांच में कई अभ्यर्थियों की तबीयत बिगड़ने एवं एक दर्जन से अधिक की मौत होने के बाद तीन से पाँच सितंबर तथा छः से नौ सितंबर को आयोजित की जाने वाली शारीरिक दक्षता परीक्षा कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया था। धन्यवाद।